महर्षि नारद ने सुना कि भगवान श्री Krishna ने नरकासुर को, जिसे कभी-कभी भौमासुर भी कहा जाता है, मारने के पश्चात सोलह हजार पत्नियों से विवाह किया है। ये सुनकर कि सोलह हजार रूपों में विस्तार करके भगवान श्री Krishna ने विभिन्न महलों में एक साथ इन रानियों के साथ विवाह किया है, श्री नारद मुनि चकित थे। इतनी सारी पत्नियों के साथ श्री Krishna अपनी गृहस्थी किस प्रकार चला रहे हैं, इस विषय में जिज्ञासु होने के कारण नारद जी को इन लीलाओं का दर्शन करने की इच्छा थी। इसलिए उन्होंने श्री Krishna के विभिन्न ग्रहों पर उनसे भेंट करने के लिए प्रस्थान किया। जब नारद जी द्वारका पहुंचे तो उन्होंने देखा कि वाटिकाएं और उद्यान भिन्न भिन्न रंगों के विभिन्न पुष्पों से पूर्ण हैं और फलों की वाटिकाएं अनेक प्रकार के फलों से लदी हुई हैं। इस अत्यंत सुंदर द्वारका नगर में भगवान श्री Krishna के अनेक ग्रह थे। जगत के महान राजा और राजकुमार उनकी उपासना के निमित्त इन महलों में आया करते थे। इन महलों के शिल्प की योजना देवताओं की अभियंता स्वयं विश्वकर्मा ने बनाई थी और इनके निर्माण में उसने अपने संपूर्ण कौशल और प्रतिभा का प्रदर्शन किया था। इन निवास स्थानों की संख्या सोलह हजार से भी अधिक थी और उनमें से प्रत्येक में भगवान श्री Krishna की भिन्न भिन्न रानियां निवास करती थी। महर्षि नारद ने इन ग्रहों में से एक में प्रवेश किया। नारद जी ने देखा कि भगवान श्री Krishna उस विशिष्ट महल की स्वामिनी रुक्मिणी जी के साथ बैठे हुए हैं और रुक्मिणी जी के हाथ में चामर की मूठ थी। वैसे तो उनके समान ही आयु वाली सुंदर और गुण संपन्न हजारों दासियां वहां थी, फिर भी रुक्मिणी देवी स्वयं ही भगवान श्री Krishna को पंखा झलने में संलग्न थी। भगवान श्री Krishna की उपासना श्री नारद मुनि भी करते हैं, किंतु तो भी जब उन्होंने नारद जी को महल में प्रवेश करते हुए देखा तो श्री Krishna रुक्मिणी जी की पलंग से उतर गए और उनका सम्मान करने के लिए खड़े हो गए। भगवान श्री Krishna समस्त जगत के गुरु हैं और सबको ये उपदेश देने के लिए कि श्री नारद मुनि के समान संतजनों का आदर किस प्रकार करना चाहिए, श्री Krishna ने अपने मुकुट से धरती का स्पर्श करके उन्हें प्रणाम किया। न केवल श्री Krishna ने नमन किया, बल्कि उन्होंने नारद जी का चरण स्पर्श भी किया और हाथ जोड़कर उनसे आसन ग्रहण करने की प्रार्थना की। द्वारका में भगवान श्री Krishna एक आदर्श मानव की लीलाओं का आनंदोपभोग कर रहे थे। इसलिए जब श्री Krishna ने नारद जी के चरण पखारे और उस जल को माथे पर चढ़ाया, तब श्री नारद मुनि ने कोई आपत्ति नहीं की, क्योंकि उन्हें भली भांति ज्ञात था कि भगवान सबको संत जनों का आदर करने की विधिवत शिक्षा दे रहे थे।
आदि नारायण तथा प्राणी मात्र के शाश्वत सखा भगवान श्री Krishna ने इस प्रकार वैदिक विधानों के अनुसार श्री नारद मुनि की पूजा की। अमृत समान शब्दों से उनका स्वागत करते हुए श्री Krishna ने नारद जी को भगवान कहकर संबोधित किया। भगवान का अर्थ है वो व्यक्ति जो स्वयं पूर्ण है, सर्वज्ञान, तप, बल, यश, सौंदर्य और ऐसे ही अन्य ऐश्वर्यों से युक्त है। श्री Krishna ने नारद मुनि से विशेष रूप से प्रश्न किया, मैं आपकी किस प्रकार सेवा कर सकता हूँ? नारद जी ने उत्तर दिया, प्रिय भगवान, आपने अत्यंत कृपापूर्वक मुझसे प्रश्न किया है कि आप मेरे लिए क्या कर सकते हैं। इसके उत्तर में मेरी आपसे केवल यही प्रार्थना है कि मैं आपके चरण कमलों को कभी भी विस्मृत ना करूं। किसी भी स्थान पर रहने से मुझे कोई अंतर नहीं पड़ता है, किंतु मेरी मात्र यही विनती है कि मैं सदैव आपके चरण कमलों का स्मरण कर सकूं। रुक्मिणी जी के महल से प्रस्थान करने के पश्चात नारद जी भगवान श्री Krishna की अतरंगी शक्ति, योग माया की गतिविधि देखना चाहते थे, इसलिए उन्होंने एक अन्य रानी के महल में प्रवेश किया। वहां उन्होंने भगवान श्री Krishna को अपनी प्रिय पत्नी और उद्धव जी सहित चौपड़ खेलते हुए देखा। भगवान तत्काल अपने आसन से उठ खड़े हुए और उन्होंने श्री नारद मुनि को अपने व्यक्तिगत आसन पर बैठने का निमंत्रण दिया। श्री भगवान ने पुनः सत्कार की, उतनी ही सामग्री से उनकी पूजा की जितनी से उन्होंने रुक्मिणी जी के महल में पूजा की थी। उनकी उचित पूजा के पश्चात भगवान श्री Krishna ने ऐसा अभिनय किया मानो उन्हें ज्ञात ही नहीं कि रुक्मिणी जी के महल में क्या हुआ था। इसलिए उन्होंने नारद जी से कहा, प्रिय मुनिवर, जब आप यहाँ आते हैं आप स्वयं में पूर्ण होते हैं। वैसे तो हम गृहस्थ हैं और सदैव ही हमें किसी न किसी वस्तु की आवश्यकता रहती है, किंतु आपको किसी की सहायता की आवश्यकता नहीं है, बल्कि आप आत्मसंतुष्ट हैं। इस दशा में हम आपका क्या स्वागत कर सकते हैं और हम आपको क्या दे सकते हैं, किंतु फिर भी आप एक ब्राह्मण हैं, इसलिए यह हमारा कर्तव्य है कि जहां तक हो सके हम आपको कुछ दें। इसलिए मैं आपसे प्रार्थना करता हूं कि आप हमें आज्ञा दें कि आपके लिए मैं क्या कर सकता हूं। श्री भगवान की लीलाओं के विषय में नारद जी को सभी कुछ ज्ञात था, इसलिए श्री भगवान के कार्यों से अत्यंत चकित होते हुए बिना किसी विचार विमर्श के उन्होंने चुपचाप महल से प्रस्थान कर लिया। तत्पश्चात उन्होंने एक अन्य महल में प्रवेश किया। इस बार नारद जी ने भगवान श्री Krishna को एक स्नेहमय पिता की भांति अपने अल्पायु बालकों को प्यार करते हुए देखा। वहां से उन्होंने एक अन्य महल में प्रवेश किया, जहां उन्होंने भगवान श्री Krishna को स्नान करने की तैयारी करते हुए देखा। इस प्रकार श्री नारद मुनि ने भगवान श्री Krishna की रानियों के सोलह हजार महलों में से प्रत्येक में प्रवेश किया और प्रत्येक में उन्होंने श्री Krishna को विभिन्न प्रकार से व्यस्त पाया।
एक महल में भगवान श्री Krishna शास्त्रोक्त यज्ञों को करने के उपरांत ब्राह्मणों को भोजन कराने में संलग्न पाए गए। एक अन्य महल में श्री नारद मुनि ने श्री Krishna को मौन गायत्री मंत्र का जाप करते हुए पाया और तीसरे महल में उन्होंने देखा कि श्री Krishna घोड़ों, हाथियों और रथों पर सवारी कर रहे थे और इधर-उधर विचरण कर रहे थे। दूसरे स्थान पर उन्हें पलंग पर विश्राम करते हुए पाया गया और अन्य स्थान पर उन्हें अपने आसन पर आसीन पाया गया। कुछ महलों में देखा गया कि वो व्यापार के महत्वपूर्ण मामलों पर उद्धव जी जैसे मंत्रियों और अन्य व्यक्तियों से परामर्श ले रहे थे। एक महल में वो किशोरी गणिकाओं से घिरे हुए एक जलाशय में विहार करते हुए पाए गए। एक अन्य महल में नारद जी ने उन्हें ब्राह्मणों को सुसज्जित गाय दान में देते हुए देखा। एक अन्य महल में वो पुराण की कथाओं का श्रवण करते हुए पाए गए। कहीं पर पाया गया कि भगवान श्री Krishna विनोदपूर्ण वचनों के आदान प्रदान के द्वारा किसी विशेष पत्नी के सानिध्य का आनंद उठा रहे थे। किसी अन्य स्थान पर वो अपनी पत्नी सहित शास्त्रोक्त धार्मिक उत्सव में संलग्न दिखाई दिए। विभिन्न प्रकार के खर्चों के लिए गृहस्थ व्यक्ति के लिए आवश्यक होता है कि वो अपनी आर्थिक संपत्ति में वृद्धि करे। इसलिए कहीं पर श्री Krishna को आर्थिक विकास के मामलों में संलग्न पाया गया। किसी अन्य स्थान पर उन्हें शास्त्रों के विधि विधानों के अनुरूप पारिवारिक जीवन का आनंद उपभोग करते हुए पाया गया। एक महल में उन्हें ध्यानावस्था में पाया गया, मानो वो अपना मन इन भौतिक ब्रह्मांडों के परे श्री भगवान पर एकाग्र कर रहे हों। जैसा प्रामाणिक ग्रंथों में कहा गया है, भगवान श्री विष्णु पर चित्त एकाग्र करने के लिए ही ध्यान है। भगवान श्री Krishna स्वयं ही आदि विष्णु है, किंतु वो एक मानव का अभिनय कर रहे थे। इसलिए उन्होंने अपने व्यक्तिगत व्यवहार द्वारा हमें निश्चित रूप से ये शिक्षा दी कि ध्यान का अर्थ क्या है। कहीं पर भगवान श्री Krishna वयोवृद्ध व्यक्तियों को उनकी आवश्यकता की वस्तुएं देकर संतुष्ट कर रहे थे। कहीं पर नारद जी ने उन्हें युद्ध के विषयों पर वार्तालाप करते देखा, तो कहीं और श्री Krishna दो विरोधियों में समझौता करा रहे थे। कहीं पर नारद जी ने श्री Krishna को ज्येष्ठ भ्राता श्री बलराम के साथ संपूर्ण मानव समाज के लिए परम मांगलिक कार्य पर विचार विनिमय करते देखा। नारद जी ने श्री Krishna को उचित समय पर अपने पुत्रों व पुत्रियों का योग्य वधु व वरों के साथ विवाह कराने में संलग्न देखा। विवाह संस्कार अत्यंत धूमधाम से संपादित किए जा रहे थे। एक महल में वो अपनी पुत्रियों को विदा कर रहे थे तो दूसरे में वो अपनी पुत्र वधु का स्वागत कर रहे थे। समस्त नगर में लोग इतनी धूमधाम और उत्सव देखकर चकित थे। वैसे तो देवता उनके गुणात्मक विस्तार मात्र हैं, फिर भी कहीं पर श्री भगवान देवताओं को संतुष्ट करने के लिए विभिन्न प्रकार के यज्ञ करने में संलग्न दृष्टिगोचर हुए। कहीं पर वो जल पूर्ति के लिए कुएं बनवाने, अज्ञात अतिथियों के लिए विश्रामालय और उद्यान बनवाने और संतजनों के लिए विशाल आश्रम और मंदिर बनवाने जैसे जन कल्याण कार्यों में संलग्न थे।
उनकी भौतिक इच्छाओं की पूर्ति हेतु वेदों ने जिन कर्तव्यों का गृहस्थों को आदेश दिया है, उनमें से कुछ कर्तव्य ये हैं। कहीं पर श्री Krishna क्षत्रिय राजा के रूप में वन में पशुओं का आखेट करते और अति सुंदर सिंधी घोड़ों पर सवार करते हुए पाए गए। एक स्थिति में महर्षि नारद ने समस्त सिद्धियों के स्वामी भगवान श्री Krishna को नगर और महलों में विभिन्न नागरिकों के मंतव्यों को समझने के लिए अपनी नित्य वेशभूषा को परिवर्तित करके एक गुप्तचर की भांति कार्य करते हुए देखा। श्री नारद मुनि ने जीवों के परमात्मा भगवान श्री Krishna के इन सारे कार्यकलापों को देखा। अपनी अतरंगी शक्ति के कार्य को प्रकट करने के लिए उन्होंने एक साधारण मानव का अभिनय किया था। नारद जी मन ही मन मुस्कुरा रहे थे और उन्होंने श्री Krishna को इस प्रकार संबोधित किया, समस्त सिद्धियों के स्वामी, हे महान योगियों के ध्यान के केंद्र, ब्रह्मा शिवादि योगियों के लिए भी आपकी सिद्धियों की सीमा अचिंत्य है, किंतु आपकी दया से अपने चरण कमलों की दिव्य प्रेम सेवा में सदैव संलग्न रहने वाले मुझको आपने कृपा करके अपनी अतरंगी शक्ति के कार्यों के दर्शन कराए हैं। प्रिय भगवान, आप सबके आराध्य हैं और चौदह लोगों के देवताओं और प्रमुख देवों को आपके दिव्य यश का पूर्ण रूप से ज्ञान है। कृपया अब आप मुझे अपना आशीर्वाद दीजिए, जिससे कि मैं समस्त ब्रह्मांड में आपके दिव्य कार्यकलापों को यशगान करते हुए यात्रा करने में समर्थ हूँ। भगवान श्री Krishna ने नारद मुनि को इस प्रकार उत्तर दिया, प्रिय नारद, हे देवर्षि, तुमको ज्ञात है कि मैं समस्त धार्मिक सिद्धांतों का परम शिक्षक, उनका आदर्श पालन करने वाला हूँ। इसलिए मैं स्वयं इन धार्मिक सिद्धांतों को संपादन कर रहा हूँ, जिससे कि समस्त जगत को ये शिक्षा मिल सके कि किस प्रकार कार्य करना चाहिए। प्रिय पुत्र, मेरी इच्छा है कि तुम अतरंगी शक्ति के ऐसे प्रदर्शनों से भ्रमित ना हो। लोगों को ये शिक्षा देने के लिए कि किस प्रकार भौतिक जगत के बंधनों में बद्ध होकर भी मानव अपने गृहस्थ जीवन को पावन कर सकता है। श्री भगवान तथाकथित गृहस्थी के मामलों में संलग्न थे। वास्तव में गृहस्थ जीवन के कारण मानव भौतिक जीवन की कला विधि को चलाते रहने को बाध्य हो जाता है, किंतु गृहस्थों पर अत्यंत कृपालु होने के कारण श्री भगवान ने साधारण गृहस्थ जीवन को पावन करने का मार्ग दिखाया। श्री Krishna समस्त गतिविधियों के केंद्र हैं, इसलिए एक Krishna भावना भावित गृहस्थ का जीवन वैदिक आदेशों के ऊपर होता है और वो स्वयमेव पावन हो जाता है। इस प्रकार स्वांशों के द्वारा एक ही श्री Krishna को नारद जी ने सोलह हजार महलों में निवास करते हुए देखा। अपनी अचिंत्य शक्ति के कारण वो प्रत्येक रानी के महल में दिखाई पड़े। भगवान श्री Krishna की शक्ति असीम है और भगवान श्री Krishna की अतरंगी शक्ति के प्रदर्शन का बारंबार दर्शन करके श्री नारद मुनि के आश्चर्य की सीमा ना रही। भगवान श्री Krishna ने अपने व्यक्तिगत उदाहरण के द्वारा ऐसा व्यवहार किया मानो उन्हें सभ्य जीवन के चारों सिद्धांतों से अत्यधिक लगाव हो। वो सिद्धांत हैं धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। मानव समाज की आध्यात्मिक प्रगति के लिए भौतिक जीवन के ये चारों सिद्धांत आवश्यक हैं। फिर भी भगवान श्री Krishna को ऐसा करने की कोई आवश्यकता नहीं थी, लेकिन उन्होंने अपने गृहस्थ कार्यों का प्रदर्शन किया जिससे कि लोग अपने हित के लिए उनके चरण चिन्हों का अनुसरण कर सके।
भगवान श्री Krishna ने नारद मुनि को हर प्रकार से संतुष्ट कर दिया। द्वारका में भगवान श्री Krishna की गतिविधियों का दर्शन करके नारद जी अत्यंत प्रसन्न हुए और इस प्रकार उन्होंने वहां से प्रस्थान किया। द्वारका में भगवान श्री Krishna के कार्यकलापों का वर्णन करके श्रील शुकदेव गोस्वामी ने राजा परीक्षित के समक्ष ये स्पष्ट किया कि किस प्रकार भगवान श्री Krishna अपनी अतरंगी शक्ति के माध्यम से इस भौतिक ब्रह्मांड में अवतीर्ण होते हैं। उन्होंने ये भी बताया कि किस प्रकार वो स्वयं उन सिद्धांतों का प्रदर्शन करते हैं जिनका पालन करने से व्यक्ति जीवन का चरम लक्ष्य प्राप्त कर सकता है। द्वारका में सोलह हजार से भी अधिक रानियां मुस्कान तथा सेवा द्वारा अपने आकर्षक स्त्रियोचित लक्षणों का उपयोग श्री भगवान की दिव्य सेवा करने के लिए करती थी। श्री भगवान भी प्रसन्न होकर उनके साथ गृहस्थ जीवन का आनंद उठाने वाले एक आदर्श पति की भांति व्यवहार करते थे। सबको ये निश्चित रूप से ज्ञात होना चाहिए कि ऐसी लीलाएं भगवान श्री Krishna के अतिरिक्त और कोई नहीं कर सकता है। भगवान श्री Krishna समस्त सृष्टि के रचना, पालन और प्रलय के आदि कारण है। जो कोई द्वारका में श्री भगवान की लीलाओं की कथा का श्रवण करता है, उसके लिए मुक्ति के मार्ग पर चलना और श्री Krishna के चरण कमलों के अमृत का रासास्वादन करना निश्चय ही अत्यंत सरल होगा। इस प्रकार वो उनकी भक्ति में संलग्न होगा। अगले एपिसोड में हम जानेंगे भगवान श्री Krishna की दिनचर्या के बारे में। हरे KRSNA.